Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक की CBSE बोर्ड के कोर्सेज के साथ साथ आपको अदर स्टेट बोर्ड के भी कोर्सेज अवेलेबल है इन हिंदी मीडियम, जैसे कि UP board, Bihar board, Delhi board के कोर्सेज प्रॉपर सिस्टमैटिक वे में। कोई दिक्कत परेशानी आपको नहीं होगी। डेली प्रैक्टिस सेट्स के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, प्रैक्टिस भी करते जाइएगा। ई बुक्स और E-Notes की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो भटकने की बात नहीं बनती है। आज हम क्या करने वाले हैं, Most Important Questions. कैसे क्वेश्चंस हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्या काम आते हैं? मुझे तो नहीं लगता कि आपको नहीं पता हो क्या काम आते हैं। ऑब्वियसली आपके एग्जाम्स में बड़े ही हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। पैटर्न वही रहेगा, very short, short and long answer type, ठीक है। अब आपको क्या करना है, फटाफट से लाइक कर देना है और शेयर कर देना है। फटाफट से लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, जल्दी जल्दी से like and share, then we will start. What? तब हम क्या करेंगे भाई, स्टार्ट करेंगे हमारे पहले क्वेश्चन के साथ, ठीक है। जल्दी जल्दी से लाइक शेयर कर दीजिए। पहला क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है कि who was William Carey? William Carey कौन थे? क्या कोई मुझे बताएगा विलियम कैरी कौन थे? कोई तो थे विलियम कैरी, कौन थे ये आप मुझे बता दीजिए, फटाफट से आंसर कर दीजिए। विलियम कैरी कौन थे, जल्दी जल्दी से बताइए। चलो देखते हैं। William Carey was a Scottish missionary who helped establish in Serampore mission. William Carey क्या थे? स्कॉटिश मिशनरी थे जिन्होंने हेल्प करा था क्या एस्टेब्लिश करने में, श्रीरामपुर मिशन। वो हमने देखा था श्रीरामपुर कॉलेज बना था, याद करो, देखा था ना वो किसके बैंक में, हुगली रिवर के किनारों पे है ना, बैंक पे। क्लियर? तो विलियम कैरी। आगे बढ़े, चलो। For what purpose was madrasa set up in Calcutta in 1781? किस पर्पस से, क्या पर्पस था जो मदरसा सेटअप हुआ था कैलकाटा में इन 1781? 1781 में मदरसा सेटअप हुआ था कैलकाटा में, क्या रीजन था? कुछ तो पर्पस होगा, है ना। कुछ भी चीज अगर हो रही है, बन रही है, इतने बड़े लेवल पे आप सेटअप कर रहे हो कुछ भी, तो कुछ तो पर्पस होगा एजुकेशन का या अरेबिक सिखाने का, है ना। क्या जो है पर्पस था मदरसा का, देखते हैं। To promote the study of Arabic, Persian and Islamic law, a madrasa was set up in Calcutta in 1781. क्या पर्पस था? अरेबिक हो गया, पर्शियन हो गया और इस्लामिक लॉ, ये बताने के लिए, सिखाने के लिए जो मुस्लिम्स हैं उनको, ठीक है, जो मदरसा सेटअप हुआ था। क्लियर हुआ? 1781 में कैलकाटा में। क्लियर? चलो।
Name some important oriental institutions. आपको क्या बताने? इंपॉर्टेंट ओरिएंटल इंस्टीट्यूशंस बताने हैं। बताओ फटाफट से इंपॉर्टेंट ओरिएंटल इंस्टीट्यूशन, जल्दी जल्दी से बता दीजिए। Name some important oriental institution. अच्छा, कौन से कौन से बने थे? एक तो हमने देखा था मदरसा सेटअप कराया था, है ना, ये ओरिएंटलिस्ट नहीं करवाया था। उसके बाद क्या करवाया था हिंदू के लिए? हिंदू कॉलेज, संस्कृत कॉलेज जिसको बोल रहे थे। देखते हैं, Madrasa in Calcutta, the Hindu college in Banaras. Madrasa setup हुआ था कैलकाटा में और हिंदू कॉलेज सेटअप हुआ था बनारस में। क्लियर? चलो वेरी शॉर्ट है तो फटाफट हो जाते हैं ना, वन लाइन में बिल्कुल। Who was Henry Thomas Colebrooke? Henry Thomas Colebrooke कौन थे? कौन थे भाई हेनरी थॉमस कोलब्रुक? ये भी ओरिएंटलिस्ट थे क्या? ये भी, इनको भी बहुत मतलब इंडियन से रिलेटेड, इंडिया के स्क्रिप्चर्स या एंशियंट बुक्स, इनके बारे में जानना, लॉज वगैरह के बारे में, संस्कृत के बारे में जानना, टेक्स्ट का नॉलेज, ये सब था क्या? देखते हैं। Henry Colebrooke was a scholar of Sanskrit and ancient sacred writings of Hinduism. Henry Thomas Colebrooke क्या थे? स्कॉलर थे संस्कृत के और ancient sacred writings of Hinduism. ठीक है, जैसे कि मैंने जो बताया वही है। क्लियर? क्या करते थे? सेक्रेड पता ही है, पवित्र जो होली बुक है जो उसके, उसके नॉलेज रखते थे, उसकी राइटिंग्स का और संस्कृत का। ठीक है, चलो। Why was the Hindu college established in Banaras? क्यों जो हिंदू कॉलेज स्टैब्लिश हुआ था बनारस में, क्यों स्टैब्लिश हुआ था? क्या रीजन है? ऐसे ही स्टैब्लिश हुआ था? कुछ उस, कुछ उसके पीछे का रीजन तो होगा क्यों स्टैब्लिश हुआ था। जैसे ओरिएंटलिस्ट ने किया था, जैसे मदरसा सेटअप हुआ था, उसका रीजन हमने देखा, तो हिंदू कॉलेज बनारस में क्यों सेटअप हुआ था? संस्कृत वगैरह के लिए, सीखने के लिए, जानने के लिए। चलो, In 1791 the Hindu College was established in Banaras. 1791 में एस्टैब्लिश हुआ था। कब हुआ था ये जानना जरूरी। 1791 में the Hindu College was established in Banaras to encourage the study of ancient Sanskrit text that would be useful for administration of the country. क्या करने के लिए? जो संस्कृत टेक्स्ट है उनको एनकरेज, उनकी उनमें स्टडी इनको एनकरेज करने के लिए that would be useful for administration of the country. जो कंट्री के प्रशासन या एडमिनिस्ट्रेशन के लिए क्या होते, यूजफुल होते। क्लियर आया समझ में? आगे बढ़े, चलो। Which institutions were seen as temples of darkness that were falling off themselves into decay? किन इंस्टीट्यूशन को ऐसा माना जाता था, किसको कह रहे थे कि एक ऐसा मंदिर है जो क्या हो रहा है, डार्कनेस, अंधकार में ही डूब रहा है अपने में, उसमें अंधकार सा आ गया। हमने देखा था ना हिंदू कॉलेज के ऐसा कह रहे थे। कौन कह रहे थे? वही जो ओरिएंटलिस्ट को क्या कर रहे थे, क्रिटिसाइज कर रहे थे कि यहाँ पे वही सिखाया जा रहा है जो किसी काम का नहीं है, है ना, लिटरेरी चीजें जो प्रैक्टिकली नहीं है, अनसाइंटिफिक है, कोई यूज की नहीं है इस तरीके से। चलो देखते हैं।
Oriental institutions like the Calcutta Madrasa and Banaras Sanskrit College were seen as temples of darkness that were falling off themselves into decay. किनके लिए कहा जा रही थी ये बात? अंधकार वाली प्रॉपर कि भाई खुद ही खुद में ऐसे बर्बाद से होते जा रहे हैं, ठीक है। किसको कहा था भाई? कैलकाटा मदरसा और बनारस संस्कृत कॉलेज को। क्लियर? चलो, ये दो नाम, कैलकाटा मदरसा, कैलकाटा में मतलब मदरसा, बनारस में हिंदू कॉलेज, इतने अच्छे से अब तो मतलब रटना नहीं चाहिए, पर पढ़ पढ़ के बार बार सुन सुन के अब आपके माइंड में छप गया होगा, जो अच्छी बात है। चैप्टर है तो चैप्टर के बारे में ही पढ़ेंगे, बार बार वो चीजें रिपीट होंगी, चाहे एमसीक्यूज हो जाए, चाहे ncert सॉल्यूशंस हो जाए, MIQs हो जाए, तो ये अच्छी बात है ना, रिपीट इतना हो जाता है कि वैसे याद हो जाता है, दैट्स गुड, ये अच्छी जो चीज है, ठीक है। चलो, How many languages were known by William Jones? William Jones को कितनी लैंग्वेजेस पता थी? विलियम जोन्स को कितनी लैंग्वेजेस का नॉलेज था? बहुत सारी लैंग्वेजेस हमने देखी थी, उनको लैटिन, ग्रीक, फ्रेंच, है ना, पर्शियन, काफी सारी लैंग्वेजेस का उनको नॉलेज था। देखिए जरा क्या क्या था। William Jones knew French, English, Greek, Latin, Arabic, Persian and Sanskrit. कौन सी कौन सी लैंग्वेज? फ्रेंच हो गई, इंग्लिश हो गई, ग्रीक, लैटिन, अरेबिक, पर्शियन और संस्कृत लैंग्वेज का नॉलेज था। क्लियर? इनको क्या कहते थे? लिंग्विस्ट भी कहा जाता था। लिंग्विस्ट वो पर्सन जिसको बहुत सारी लैंग्वेजेस का नॉलेज हो। क्लियर? चलो, Define the term vernacular. Why did the British use this term in colonial countries like India? ये जो टर्म है वर्नाकुलर, इसको क्या करना है आपको बताना है, क्यों जो ब्रिटिश रूल इस टर्म को, मतलब ब्रिटिश जो है इस टर्म को यूज करते थे कॉलोनियल कंट्रीज लाइक इंडिया में। वर्नाकुलर, इसका मतलब अगर देखा जाए तो वो होता है ना कि जो डायलेक्ट, जो लोकल लैंग्वेजेस की बात करें, जो डायलेक्ट है उस, वो किससे अलग होते हैं? एक स्टैंडर्ड लैंग्वेज से। तो स्टैंडर्ड लैंग्वेज जो इंपीरियल लैंग्वेज है तो कौन सी यूज कर रहे हैं? इंग्लिश यूज कर रहे हैं। तो अदर लैंग्वेजेस को और भी जो दूसरी दूसरी लैंग्वेजेस को, जो भी इंडिया में बहुत सारे तरह की भाषाएं बोली जाती है, हम इंडिया में ऐसा थोड़ी बोलते कि सिर्फ हिंदी बोल रहे हैं, गुजराती, मराठी, अवधी, बहुत टाइप की लैंग्वेजेस बोली जाती है। तो इन लैंग्वेजेस को ये क्या बोल रहे हैं? वर्नाकुलर लैंग्वेज। ठीक है, चलो। The term vernacular is generally used to refer to a local language or dialect as distinct from what is seen to the standard language of a country. क्या बोल रहे हैं? जो टर्म है वर्नाकुलर, ये किससे डिफरेंट करता है? जो लोकल लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज जैसे कि मैंने बताया आपको, मराठी, गुजराती, अवधी, मगधी, तमिल, उड़िया, जो भी लैंग्वेजेस यूज कर रहे हैं, ये किससे डिफरेंट होती है? स्टैंडर्ड लैंग्वेज से डिफरेंट होती है। ओके, स्टैंडर्ड लैंग्वेज मतलब ये इंपीरियल लैंग्वेज, मतलब जो राजा महाराजा की इस टाइप की मेन लैंग्वेज इसको मान रहे हैं, इंग्लिश को मान रहे हैं, तो अदर लैंग्वेजेस को वर्नाकुलर बोल रहे हैं। In colonial countries like India, the British used this term to mark the difference between the local language of everyday use and English the language of the colonial master Britishers, मतलब इन्होंने डिफरेंस कर दिया। कॉलोनियल रूल, भाई इंडिया, जो इंडिया क्या थी, ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थी, ब्रिटिशर्स ने उसमें रूल करा हुआ था, है ना, उनका रूल था, राज कर रहे थे, ब्रिटिश राज हो रखा था। तो वो क्या करते थे, जो इंडिया की लैंग्वेजेस है, जो इंडियन लैंग्वेजेस है, उनको अलग करके रखते थे कि ये लोकल लैंग्वेजेस अलग है और हमारी जो ब्रिटिश मास्टर्स की लैंग्वेज है वो अलग है। तो इसी को वो बोलते थे दूसरी लैंग्वेजेस को जो हमारी है लोकल वर्नाकुलर लैंग्वेज। क्लियर? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं यहाँ पे? चलो, Write the main features of educational method followed in Pathshalas. हमें क्या बताना है, मेन फीचर्स बताने हैं किसके एजुकेशनल मेथड जो पाठशालाज में यूज होते थे। क्या मेथड यूज होते थे, क्या चीजें होती थी पाठशालाज में। नॉन सीरियस मतलब कुछ भी फ्लेक्सिबल, मतलब बहुत ज्यादा चीजें फ्लेक्सिबल थी, कुछ भी कह सकते फिक्स्ड ऐसा नहीं था ना, फिक्स जो है स्कूल आवर्स थे ना, कोई टाइम टेबल था ना, टीचर्स के ऐसा कुछ था कि भाई हाँ टीचर आ रही है रोज, ऐसा कुछ भी। कहीं भी पढ़ा लिखाया जा रहा है कि भाई पेड़ों के छांव के नीचे पढ़ा रहे हैं, मंदिर के किनारे पे पढ़ा रहे हैं, किसी शॉप के साइड में बैठ के पढ़ा रहे हैं, कोई बेंच नहीं है, कोई ऐसे क्लासेस के लिए अलग अलग क्लासेस नहीं है, ऐसे ही था। देखते हैं। The main features of educational method followed in Pathshalas were, क्या क्या मेन चीजें यहाँ पे होती थी, खासियत फीचर्स देखा जाए तो the system of education in Pathshalas were flexible. जो सिस्टम था एजुकेशन में पाठशाला का वो कैसा था, फ्लेक्सिबल था, लचीला सिस्टम, कुछ भी ऐसा फिक्स नहीं था कि इतना है इतने से इतना होना चाहिए तो ऐसे ही है। नथिंग वाज फ्लेक्स, मतलब फिक्स्ड, ऐसा कुछ भी फिक्स नहीं था। There were no formal schools, proper ऐसे फॉर्मल स्कूल्स भी नहीं थे कि हाँ ये स्कूल हैं जहाँ बच्चे जा रहे हैं, ये टाइम टेबल है, ये टाइमिंग है, ये बुक्स हैं, कुछ भी कुछ भी नहीं था, इवन बुक्स भी नहीं थी। There were no fixed school fee, no books, no regular timetable, no roll call registers and no annual examinations. कुछ भी फिक्स स्कूल फी, स्कूल की फी भी ऐसे फिक्स नहीं थी, है ना, बुक्स भी नहीं थे, कोई भी ऐसा रेगुलर प्रॉपर टाइम टेबल नहीं था, कोई भी ऐसा रजिस्टर नहीं था कि जैसे होता है ना रोल इनरोल जो रजिस्टर रहता है बच्चों का रोल नंबर वाइज तरीके का, और एग्जामिनेशंस भी नहीं होते थे। वाह, आप लोग बोलोगे क्या बढ़िया टाइम है, काश हम उस टाइम पे होते हैं ना, ना एग्जाम देना पड़ता, जब पढ़ने के लिए बुलाते पढ़ लेते और जब नहीं जाते तो नहीं जाते, बढ़िया काम चल जाता है ना, फिर रहते ऐसे ही। उस जमाने की तो चलो बात और थी, तब तो चीजें ही ऐसी थी। आज के जमाने में नहीं पढ़ोगे तो लोग तुम्हें पॉइंट आउट करेंगे। पहले के टाइम पे तो जो पढ़ता था उसको देखते थे, अरे वाह ये तो पढ़ा लिखा है, पढ़ रहा है, अरे ये तो हमसे अलग है। आज के टाइम पे जो नहीं पढ़ता तो बोलते हैं अरे बाप रे पढ़ लिख नहीं रहा है तो कितना अलग है। ऐसा उल्टा हो गया जमाना। Education is must.
In some places, classes were held in open space, sometimes in the corner of a village shop or temple or at Guru's home. जैसे कि मैंने बताया वही चीज कि स्कूल्स कैसे होते थे, क्लासेस मतलब कैसे होती थी, ओपन खुले में, जैसे ये आप आए हो, ये पूरा रूम है, इस तरीके से है, रूम बना लिया है ना, इस बना लिया पूरा खुला हुआ रूम, आप, आप लोग बैठे हो, मैं खड़े होकर ऐसे पढ़ा रही हूँ, कुछ बोर्ड भी नहीं है, चौक भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस जो मैं ओरल तरीके से पढ़ा रही हूँ वो आप सुन रहे हो। ऐसा ऐसा जो लिखा है मैं ऐसे पॉइंट आउट करूं, कुछ भी बनाऊं, कुछ नहीं, बस ओरली जो मैं ज्ञान दे रही हूँ वो आप ज्ञान ले रहे हो। तो कुछ भी नहीं था ऐसे, आप विलेज के कॉर्नर या शॉप के कॉर्नर बैठ के पढ़ रहे हो, है ना, गुरु के होम में से, या जो है, अ, मैं गुरु हूँ, जैसे मैं, अ, जो है शिक्षक हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ आपको, टीचर हूँ, तो मेरे घर में आके आपने पढ़ लिया, इस तरीके से पहले होता था। कोई भी फॉर्मल स्कूल्स नहीं थे, बहुत ज्यादा फ्लेक्सिबिलिटी थी, कुछ भी ऐसा टाइमिंग नहीं था, टीचर्स ऐसे कुछ भी ऐसा कुछ भी चीजें फिक्स नहीं थी, टाइम टेबल फिक्स नहीं था, एनुअल एग्जामिनेशंस तक नहीं होते थे, ठीक है, और ऐसी कोई क्लासेस भी फिक्स नहीं थी कि इस जगह पे क्लास होगी, कहीं भी कभी भी क्लास हो जाती थी। क्लियर आया समझ में? तो ये फीचर्स थे हमने देखे थे पाठशाला के, ठीक है। चलो, आगे बढ़ते हैं। Teachings was oral and the guru teacher decided what to teach. जैसे कि मैंने बताया टीचिंग्स कैसी थी, ओरल थी, मौखिक तौर पे होती थी, मैंने बोला मुझसे आपने सुना, that's it. Students were not separated out into different classes. जो स्टूडेंट्स थे उनको वही डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस में, ऐसा कुछ अलग नहीं था कि सिक्स क्लास के बच्चे अलग है, सेवन क्लास अलग है, एट क्लास अलग है। आज के टाइम पे तो क्लासेस भी अलग है और सेक्शंस भी रहते हैं कि सेवन क्लास का A section, B section, something ऐसा कुछ रहता है, आपको पता ही है, इसमें कुछ नया तो है नहीं, बट पहले टाइम पे ऐसा कुछ सेपरेट था ही नहीं, सब इकट्ठा एक साथ। क्लियर आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं भाई? क्लियर है? चल आगे बढ़ते हैं। Question number 10, What were differences between Tagore's idea of education with Mahatma Gandhi's idea? Mahatma Gandhi और टैगोर दोनों ही क्या कर रहे थे, थोड़ा सा इंग्लिश एजुकेशन को लेके अपने अपने, या इवन एजुकेशन को लेके कह दें तो दोनों के अपने अपने आइडियाज थे। महात्मा गांधी क्या चाहते थे, ऑलराउंड डेवलपमेंट हो, ठीक है, हर तरीके से सीखें बच्चे। अगर वो पढ़ रहे हैं तो पढ़ने के साथ साथ खुद से भी कुछ काम करना सीखे, जैसे हमने देखा था हैंडीक्राफ्ट वगैरह। बट टैगोर की बात करें तो टैगोर क्या चाह रहे थे भाई, उनका था कि बच्चे जो है नेचुरल एनवायरनमेंट में सीखें, ठीक है, नेचुरल एनवायरनमेंट में सीखेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ऑलराउंड उनका डेवलपमेंट होगा। इस तरीके से म्यूजिक, आर्ट्स, डांस, हर टाइप की चीजें वो सीखें, ठीक है। देखते हैं भाई इनके जो एजुकेशन को लेके क्या सोच थी, क्या काम था, समझते हैं। Gandhi ji was highly critical of western civilization and its worship of machines and technology. अब जो गांधी जी और टैगोर का जो आइडिया था, तो उसमें अगर देखा जाए तो गांधी जी क्या थे, वेस्टर्न सिविलाइजेशन के, है ना, वेस्टर्न कल्चर सिविलाइजेशन के क्या थे, टेक्नोलॉजी को हाईली क्रिटिसाइज करते थे, आलोचक थे, बहुत ज्यादा आलोचना करते थे, वो पसंद नहीं करते थे।
Whereas Tagore emphasized the need to teach science and technology at Santiniketan along with art, music and dance. लेकिन टैगोर क्या कर रहे थे? टैगोर का हमने देखा कि ये किस चीज़ में फोकस था इनका, साइंस हो गया, टेक्नोलॉजी में हो गया, और उसके साथ साथ आर्ट हो, म्यूजिक हो, डांस, हर चीज़ में इनका फोकस था कि ये भी होना चाहिए, करना चाहिए। क्लियर आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? तो दोनों के अपने अपने कह सकते हैं परसेप्शन थे, विचारधाराएं थी। क्लियर? चलो, What were Tagore's experiences as a school? अब जो टैगोर थे उनके एज अ स्टूडेंट, सॉरी, उनका एज अ स्टूडेंट क्या एक्सपीरियंस था, है ना। बच्चे हैं, बच्चे सोचते हैं, उनके अपने अपने एक्सपीरियंसेस होते हैं। तो एज अ स्टूडेंट जो है टैगोर, उनका कैसा क्या एक्सपीरियंस रहा है वो हमें बताना है। ठीक है, चलो। Rabindranath Tagore's experiences as a student were not pleasing. हमने देखा था जब हम एमसीक्यूज भी कर रहे थे, चैप्टर भी पढ़ रहे थे कि कैसा था इनका माहौल, कैसा कह रहे थे कि सफोकेटिंग, ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल किसी प्रकार की आज़ादी नहीं है, ज़बरदस्ती पढ़ रहे हैं, है ना। टीचिंग किसी भी टाइप की जो स्टडी हो रही, जो एजुकेशन, वो इंटरेस्टिंग ही नहीं है। ऐसा लग रहा है कि बस जो टीचर पढ़ा रही है ज़बरदस्ती बस पढ़ना है, उसका क्या यूज़ है क्या नहीं है समझ में नहीं आ रहा, बट सफोकेटिंग है क्योंकि करना पड़ेगा स्कूल में, तो उन्हें अच्छा नहीं लगता था, प्लीजिंग नहीं लगता था। ठीक है, उनका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था। As a child he hated going to school. वो स्कूल जाने से काफ़ी ज़्यादा नफरत करते थे, उनको स्कूल जाना पसंद नहीं था। He found the atmosphere in school was suffocating and oppressive. उन्हें क्या लगता था, जो एटमॉस्फेयर है स्कूल का वो कैसा है, सफोकेटिंग है और ऑप्रेसिव है, मतलब ऐसा लग रहा है कि जबरदस्ती थोपा जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है तो पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, मतलब कैसा है कि अगर बहुत ज़्यादा रिजिड चीज़ें हो कि ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, तो बच्चा भी डरता है ना कि अरे अरे स्कूल में ऐसा बोला है, क्लास में ऐसा मैम ने बोला है, ऐसा ही करो, हम कुछ अपने तरीके से करेंगे तो टीचर डांट देती, जो भी चीज़ें हैं, तो सफोकेटिंग लगता था। The school appeared to him like a prison, whereas he could do not what he felt like doing. मतलब he could not do, मतलब कह रहे हैं कि जो स्कूल था वो कैसा लगता था उन्हें, जेल की तरह लगता था। स्कूल कैसा लगता था, जेल, जैसे जेल है, जो मैं करना चाह रहा हूँ, जो मैं अपनी क्रिएटिविटी दिखाना चाह रहा हूँ, जो मैं अपनी तरफ से चीज़ें करना चाह रहा हूँ, वो मैं नहीं कर पा रहा हूँ, तो उन्हें कैसा लगता था, सफोकेटिंग लगता था, उन्हें लगता था जैसे जेल है, कैद है। His mind wandered away while other students listened to the teacher. इनका दिमाग कैसा था, इधर उधर भटकता रहता था, इधर उधर भटकता रहता था इनका दिमाग। लेकिन जो बाकी स्टूडेंट थे वो कैसे थे, वो अपने टीचर को सुनते थे। जैसे अगर बाकी बच्चे से पढ़ा रही टीचर तो बाकी बच्चे टीचर को सुन रहे हैं, लेकिन इनका दिमाग कैसा है, इधर उधर भटकता रहता था। क्लियर? क्योंकि कुछ अलग सोच, कुछ क्रिएटिव सोच में बिलीव करते थे, है ना। क्लियर हुआ, आया समझ में? आगे बढ़े तो टैगोर का एक्सपीरियंस कैसा था, बिल्कुल भी प्लीजिंग नहीं था। उनको कैसा लगता है स्कूल में जैसे हमें किसी ने जेल में डाल दिया हो, प्रिजन में डाल दिया हो। क्लियर आया समझ में? चलो, Write the advantages of Wood's dispatch for the British in India. क्या बताना है, एडवांटेज बताने हमें किसके, वुड डिस्पैच के फॉर ब्रिटिश इन इंडिया। ठीक है, इन्होंने मतलब क्या चीज़ें रही जो इन, इनकी क्या सोच थी, हमने देखा था ना कि ये क्या चाह रहे थे भाई, इकोनॉमी को गेन करना, क्या अपनी इकोनॉमी बढ़ाना है ना, पैसों के इंक्रीज करना। कैसे ये चाह रहे थे कि जो पूरी तरीके से जैसा जो हमारा कल्चर है, कस्टम है, टेस्ट है, इंडियंस को भी उनकी एक आदत लग जाए, उनकी ऐसी डिज़ायर हो, ताकि क्या हो, हमारी चीज़ें ये लोग खरीदेंगे, हमारी चीज़ें खरीदेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, मनी मनी भाई, पैसा इनफ्लो होगा। ठीक है, ये क्या सिखाना चाह रहे थे कि मोरल डेवलपमेंट हो इंडियंस का, मोरल डेवलपमेंट होगा, दैट मीन्स ये लोग ऑनेस्ट बनेंगे, लॉयल बनेंगे, ट्रस्ट, ट्रस्टवर्दी बनेंगे, ट्रुथफुल बनेंगे, जो एज अ सर्वेंट हमारे लिए बड़े काम आएंगे। क्लियर, आगे देखें इसका आंसर। चलो, One of the important points the Wood Dispatch pointed out was economy. इनका जो मेन पॉइंट था वो किस चीज का था, इकोनॉमी का था। किस चीज से रिलेटेड था, इकोनॉमी से रिलेटेड था। European learning would enable Indians to recognize the advantages of expansion of trade and commerce. इनका जो फोकस था क्या था लर्निंग का, किस चीज से फायदा उठाना चाह रहे थे, जो है expansion of trade and commerce. क्या चाह रहे थे, ट्रेड एंड कॉमर्स बढ़े, फैले, इनका जो ट्रेड एंड कॉमर्स है वो बढ़े। The European ways of life would change the taste and desires of Indians, and Indians would begin to appreciate and buy European products. वो क्या चाह रहे थे कि जो यूरोपियन जो वे ऑफ लाइफस्टाइल है, वो जो टेस्ट है, जो चीज़ें हैं, क्या करें ये लोग भी सीखें। ठीक है, जो यूरोपियन लाइफस्टाइल टेस्ट है, डिजायर्स है, जो इंडियंस, इन लोगों को भी आदत लग जाए, बेसिकली इनको आदत लगवा रहे थे। ठीक है, इनको आदत लग जाए, आदत लगेगी तो ये भी यूरोपियन प्रोडक्ट्स को अप्रिशिएट करने लगेंगे, चाहने लगेंगे, डिजायर करेंगे कि अरे हमें तो यही प्रोडक्ट चाहिए। जैसे हम है ना, हम बोलते कि अरे बिस्किट्स तो बहुत सारे पर वही ब्रांड का बिस्किट पसंद है, चॉकलेट्स तो बहुत सारी पर वही ब्रांड की चॉकलेट है ना। तो हम क्या करते हैं, जो अगर हमें लगता है कि बाहर से आई है, विदेशों से आई है, हमने बाहर की कंट्री से कोई, कोई भी ऐसा ब्रांड है, बैग हो गया, वॉच होगी, तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा खर्चा ज़्यादा हो जाए लेकिन हम वहीं से मंगवाते हैं, उसी की आदत कि अरे वो ब्रांड स्टेटस है, वही चाहिए, ऐसे ही चाहिए, इस तरीके से। European learning would also improve the moral character of Indians. It would make them truthful and honest and thus supply the company with trusted civil servants. वो क्या चाह रहे थे यूरोपियंस कि भाई इनके जो इंडियन जो लोग हैं कैसे बने, बड़े ही ऑनेस्ट बने, इनको मोरल साइंस क्या मतलब जैसे मोरालिटी सिखाई जाए, है ना, नैतिकता सिखाई जाए, ताकि ट्रुथफुल बने, ट्रस्टवर्दी बने, लॉयल लोग बने, ताकि क्या रहे आगे काम आए भाई कंपनी के लिए एक ट्रस्टेड सिविल सर्वेंट्स की तरह काम आए, है ना, कंपनी के लिए क्या रहे एक ट्रस्टेड सिविल सर्वेंट। क्लियर, आगे चल के ये लोग अपने यहाँ भाई इनको रिक्रूट करेंगे, काम कराएंगे, तो ये कैसे रहे, ऑनेस्ट रहे अपने मालिकों के प्रति। तो वैसे ही पहले से चाह रहे थे कि ऐसी चीज़ें हम इन्हें सिखाएं। क्लियर, समझ में आया कि नहीं आया? आगे बढ़े, ओके।
Following the 1854 dispatch, some measures were taken by the British. अब 1854 डिस्पैच इन्होंने जो करा था, जिसका हम बोले थे वुड डिस्पैच का, क्या चीज़ें लिखा है? Education departments of the government were set up. जो है एजुकेशन डिपार्टमेंट बना दिया। क्या बना दिया? एजुकेशन डिपार्टमेंट बना दिया। अब एजुकेशन डिपार्टमेंट से यही फायदा है ना कि उसमें जो भी एजुकेशन से रिलेटेड फैसले हैं, जो भी डिसीजन है वो लिए जाएंगे, है ना। पढ़ाई लिखाई, बच्चों के एजुकेशन, स्कूल से रिलेटेड जो भी चीज़ें वो एजुकेशन डिपार्टमेंट में होगी। जैसे हम बोलते हैं ना agriculture department, accounts department, income tax department, तो अलग अलग डिपार्टमेंट के अपने अपने काम रहते हैं। तो ऐसे एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात हुई ताकि यहाँ पे एजुकेशन से रिलेटेड सारी चीज़ें मैनेज हो सके। यूनिवर्सिटीज़ भी सेटअप हुई, स्टैब्लिश की गई, जैसे Calcutta university, Madras, Bombay, and attempts were made to change the existing school system. Even पूरी कोशिश की गई कि जो पहले के जो स्कूल सिस्टम चले आ रहे हैं, जो कैसे हैं, जो बहुत ही ज़्यादा इनफ्लेक्सिबल है, कोई सीरियसनेस जिनमें नहीं है। सीरियसनेस भी क्या बोले, मतलब कुछ फिक्स नहीं है, चीज़ सिस्टमैटिक नहीं है, तो उसको सिस्टमैटिक बनाना है। ठीक है, क्लियर हुआ? आया समझ में? तो ऐसे अटैम्प्ट, ऐसी कोशिशें पूरी की गई। क्लियर? कोई कंफ्यूजन, दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे? आगे बढ़े, चलो। What was done to promote Indian learning in India? क्या किया गया ताकि जो इंडियन लर्निंग है इंडिया में वो क्या हो सके, प्रमोट हो। हमने देखा था ना मदरसा वगैरह सेटअप हुआ है ना, हिंदू कॉलेजेस सेटअप करे गए ताकि क्या हो, संस्कृत लैंग्वेज जो एडमिनिस्ट्रेशन के लिए काम आए वो सिखाई गई है ना। मदरसा वगैरह सेटअप करा गया जिसमें Arabic, Islamic law, Persian text वगैरह सिखाए गए। देखते हैं और क्या हुआ। Many company officials argued that the British ought to promote Indian rather than Western learning. बहुत से जो कंपनी ऑफिशियल्स हैं उन्हें क्या लगा कि जो ब्रिटिशर्स हैं उनको प्रमोट करना चाहिए Indian rather than western learning, मतलब वेस्टर्न लर्निंग से कहीं ज़्यादा बढ़िया है इंडियन लर्निंग, तो ब्रिटिशर्स को उसको प्रमोट करना चाहिए। किसको प्रमोट करना चाहिए? वेस्टर्न लर्निंग को ना रख के इंडियन लर्निंग को प्रमोट करना चाहिए। तो ये लोग किसको अच्छा मान रहे थे? इंडियन लर्निंग को। अब some measures were taken to promote Indian learning, कुछ मेजर्स लिए गए इंडियन लर्निंग को प्रमोट करने के लिए, जैसे A madrasa was set up in Calcutta in 1781 to promote the study of Arabic, Persian and Islamic law. मदरसा जो है सेटअप करा गया कलकत्ता में 1781 में, क्या प्रमोट करने के लिए? Study of Arabic, Persian and Islamic law, जैसे कि मैंने बताया। The Hindu College was established in Banaras in 1791 to encourage the study of ancient Sanskrit texts that would be useful for the administration of the country. क्या करा गया? हिंदू कॉलेज जो है उसको भी एस्टेब्लिश करा गया बनारस में 1971 में, ठीक है, 1791 में, sorry, to encourage the study of ancient Sanskrit text that would be useful for the administration of the country. जो किसके लिए काम आता? कंट्री के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन के लिए काम आता, संस्कृत को बढ़ावा देने के लिए, जैसे यहाँ पे इस्लामिक लॉ वगैरह। तो ये क्यों इंडिया में इंडियन लर्निंग को प्रमोट करने के लिए कुछ ये चीज़ें करी गई, ये हमने चैप्टर में बहुत अच्छे से पढ़ा भी है। क्लियर? चलो, What is short note on grave errors of the East? हमें क्या लिखना है? Grave errors of the East. इसमें इसके बारे में एक शॉर्ट नोट जो दिया गया है उसके बारे में बताना है। Grave error of the East. East अगर हम बात करें इस तरीके से हमारे अर्थ की, ग्लोब की, तो हम बोलते हैं नॉर्थ डायरेक्शन, ये है हमारा साउथ, इस तरीके से हम डिवाइड कर लें, ये है हमारा वेस्ट, ये है हमारा ईस्ट। अगर हम बात करें एशिया इस तरफ है ऐसे, और यूरोप कहाँ मिलेगा हमें? यूरोप यहाँ मिलेगा, ठीक है, यूरोप हमें यहाँ एशिया के साइड में मिलेगा। तो यूरोप क्या बोलता है इंडिया को? यूरोप मतलब एशिया को, एशिया के अंदर इंडिया है तो उसको क्या बोल रहा है? ईस्ट बोल रहा है, ठीक है। एशिया के अंदर हमारा इंडिया है और ये हमारा क्या है? ये हमारा, ये हमारा यूरोप जिसको कह रहे हैं। तो ये लोग क्या कह रहे हैं इंडिया को? ईस्ट। क्यों? क्योंकि इनके ईस्ट डायरेक्शन में, जैसे हम इनको बोलते हैं ना ये western culture, western dresses, western western, ये सब जो बोलते हैं, क्यों बोल रहे हैं हम वेस्टर्न? क्योंकि इंडिया के वेस्ट साइड है बस इसलिए। और ये यूरोप के ईस्ट साइड में इंडिया है, एशिया है, तो यहाँ के लोगों को ये लोग क्या बोलते हैं? ईस्ट। तो ये जो बात है कि grave errors of the East, इसका क्या मतलब है, ये बात हमें कहना क्या चाह रहे हैं? हमने देखा था ना कि जो इंडियन लर्निंग है उसमें बहुत सारी दिक्कतें हैं, क्या दिक्कतें, क्या प्रॉब्लम है जो पसंद नहीं है, जिसको क्रिटिसाइज किया गया, देखते हैं, ठीक है। चलो, By the 1830s, the attack on the Orientalist vision to learning became stronger. अब 1830s में चीज़ देखी गई, the attack of the, on the Orientalist vision learning become stronger. Orientalist के विजन में, इनके थॉट प्रोसेस में जो इन्होंने सोचा था, है ना, जो इनकी सोच थी उस पर क्या करा गया, उसको क्रिटिसाइज किया गया। इनकी सोच क्या थी? इंडियन लर्निंग को प्रमोट करना, है ना, क्योंकि वेस्टर्न लर्निंग से इंडियन लर्निंग कहीं ज़्यादा बढ़िया है। अब कुछ लोग थे जो इसके अगेंस्ट थे, हर कोई तो हो, ऐसा हो नहीं सकता ना एक जैसा हो, तो जो सपोर्ट कर रहे थे, प्रमोट कर रहे थे, उन्होंने तो भाई इंस्टीट्यूशन वगैरह बनाए, बट जो क्रिटिसाइज कर रहे थे तो धीरे धीरे चीज़ें और बढ़ती गई। Critics like James Mill and Thomas Macaulay said that knowledge of the East was full of errors and unscientific thought. अब जो क्रिटिक्स थी, किसने दी आलोचना? जेम्स मिल ने दी, थॉमस मैक्यूले ने दी। उन्होंने ये कहा कि जो नॉलेज है ईस्ट का, यानी हम इंडियंस की जो बात कर रहे हैं, उसमें बहुत सारे एरर्स है, पूरा वो एरर्स यानी जो है कह सकते गलतियों से भरा पड़ा है। एंड अनसाइंटिफिक थॉट, और उसमें जो थॉट है, विचार है, कैसे अनसाइंटिफिक, कुछ भी प्रैक्टिकल चीज़ें हैं ही नहीं। Indians should be made familiar with the scientific and technical advances of the West. वो कह रहे हैं इंडियंस को जो है साइंटिफिक जो और टेक्निकल एडवांस के बारे में इन्हें पता होना चाहिए, इनको नॉलेज होना चाहिए, है ना। इंडियंस को ये सिखाओ, जो इनके टेक्स्ट में जो इनकी चीज़ें हैं वो कैसी हैं, कोई काम की नहीं है, लिटरेरी है, प्रैक्टिकल उसमें कुछ है ही नहीं, अनसाइंटिफिक है। Macaulay saw India as an uncivilized country that needed to be civilized. Macaulay को क्या लगता था कि इंडिया कैसी एक अनसिविलाइज्ड कंट्री है जिसको सिविलाइज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। He emphasized the need to teach English language and urged the British government to stop wasting public money in promoting Oriental learning.
इस, उन्होंने किस बात पे जोर दिया? उन्होंने करा कि इंग्लिश लैंग्वेज को बढ़ावा दिया जाए और क्या करा जाए जो ब्रिटिश गवर्नमेंट और अर्ज करा ब्रिटिश गवर्नमेंट को to stop wasting people money, public money in promoting oriental learning. उन्होंने कहा कि ब्रिटिश जो इंडियंस को, इंडियंस को क्या लर्निंग सिखाई जाए, वेस्टर्न लर्निंग, हमारी लर्निंग, यूरोपियन या इंग्लिश लर्निंग सिखाई जाए, है ना, वेस्टर्न लर्निंग सिखाई जाए, क्योंकि जो इनकी चीज़ें हैं वो कैसी है, वेस्ट है। अगर इसमें पैसा बर्बाद करा, पैसा लग रहा है, दैट मीन्स वो पैसा वेस्ट है, ऐसा ब्रिटिशर्स कह रहे हैं, ब्रिटिश गवर्नमेंट कह रही है। किनको? ओरिएंटल्स को, क्योंकि उन्होंने इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूट वगैरह बनाए, तो ये कह रहे हैं कि वो सब में खर्चा करना सब वेस्ट है। क्यों? क्योंकि वो किसी काम की नहीं, अनसाइंटिफिक है। और सिविलाइज कैसे बन सकते हैं? जब हमारी चीज़ें वो सीखेंगे, उनको उन्हीं की चीज़ें सिखाने का कोई मतलब नहीं है। क्लियर आया समझ में? यही देखा था हमने। अच्छा ये बताओ, अभी तक आप लोगों ने लाइक किया कि नहीं किया? फटाफट से क्या कर दो, लाइक कर दो, जल्दी जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए, फटाफट से लाइक का बटन दबा दो, फिर हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। जल्दी जल्दी से लाइक कर दीजिए, फिर हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्लियर? चलो, Explain Tagore's motive behind the setting up Shanti Niketan. हमें क्या बताना है, हमें जो टैगोर है उनका मोटिव बताना है। टैगोर का क्या मोटिव बताना है? टैगोर का मोटिव बताना है कि उन्होंने क्या करा, शांति निकेतन को सेटअप करा। क्या करा टैगोर ने? शांति निकेतन को सेटअप करा। उसका मोटिव हमें क्या करना है, बताना है। देखिए चलो, Rabindranath Tagore's motive behind setting up Shanti Niketan was, जो रविंद्रनाथ टैगोर का मोटिव था किस चीज के पीछे जो उन्होंने सेटअप करा था शांति निकेतन, क्या था? He wanted to set up a school where the child was happy, free, creative and could be able to explore his own thoughts and desires. उनको अपने स्कूल का जो माहौल था कैसा लगता था, बहुत ज़्यादा ऑपरेसिव और सफोकेटिंग। तो जो खुद इस चीज़ से सफ़र करा होगा जिसने खुद वो चीज़, तो वो क्या चाहेगा, वो यही चाहेगा ना कि जो अब मैं इतना बड़ा हूँ, मैं समझदार हूँ, तो मैं अगर ऐसा स्कूल खोल रहा हूँ, ऐसी चीज़ें बना रहा हूँ, तो जो बच्चे अब आएंगे वो कम से कम मेरी तरह जो मैंने सहा है वो ना सहे। होता है ना, हम बोलते हैं ना कि मैंने तो सह लिया, पर आगे जो लोग होंगे उनको नहीं सहने देंगे, हमने तो ऐसा सफोकेटिंग, ऐसा स्ट्रिक्ट रूल झेल लिया, इनको नहीं करने देंगे ऐसा। तो इन्होंने क्या करा, वो ऐसा स्कूल चाहते थे जहाँ पे बच्चे खुश रहें, फ्री रहें और अपना क्रिएटिव, जो उन्हें लग रहा है क्रिएटिव काम कर सकें, and could be able to explore his own thoughts and desires, अपनी इच्छाएं, अपने थॉट्स क्या कर सके, वो एक्सप्लोर कर सके, बता सके। क्लियर? क्या चाह रहे थे? क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि हमारे यहाँ पे कैसा था पहले, कुछ भी हम अपने तरीके से अपनी तरफ से नहीं कर सकते। जैसे टीचर बोलती ना, अच्छा किसी को आंसर आता है तो कोई बोलेगा यस मैम आता है, तो अगर टीचर बोलेगी जैसा बुक में लिखा है वैसे ही बिल्कुल समझाओ, वही लाइन समझाओ, पर बच्चा बोलेगा मैम मैं अपने अकॉर्डिंग समझाता हूँ, अपने वर्ड्स में समझाता हूँ, टीचर बोलेगी नहीं। तो ये क्या है, बच्चा बिल्कुल रटेगा क्या? वो अपनी तरफ से अगर कुछ समझा रहा है तो उसमें गलत क्या है? अगर मैं सिर्फ एज इट इज लाइन बता दूं, जितनी सिर्फ इतनी लिखी इतनी बता दूं तो क्या फ़ायदा, क्या समझ में आएगा? मैं उसको अलग अलग एग्जाम्पल से लेके समझाऊंगी। टीचर आपको क्या करती, क्रिएटिव होने का मौका देती। टीचर बोलेगी अच्छा मैंने ये सॉल्व करके बताया, तुम करके बताओ तुम्हारा कौन सा मेथड आता है। तो टीचर क्या कर रही है, मौका दे रही है, एक उसको मौका दे रही है कि वो भी एक्सप्लोर करे, समझे। क्लियर?
Tagore felt that childhood should not be restricted in the strict schooling system set up by the Britishers. Tagore को ये लगता था कि जो चाइल्डहुड है should not be restricted in the strict schooling system set up by the Britishers. जो भी स्ट्रिक्ट स्कूलिंग सिस्टम है जो किसने ब्रिटिशर्स ने सेटअप करा है, तो उसको क्या कह रहे हैं टैगोर, उसको टैगोर को क्या लगता था इतना स्ट्रिक्ट चीज़ें नहीं होनी चाहिए थी। क्या कह रहे हैं, जो भी चीज़ें हैं इतनी ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं होनी चाहिए जो स्कूल्स में रहती हैं, जो ब्रिटिशर्स ने सेट करी है, ठीक है। तो Tagore felt that childhood should not be restricted in the strict schooling system set up by the Britishers. अब ब्रिटिशर्स कैसे थे, उन्होंने हर चीज़ स्ट्रिक्ट बना दी थी। क्यों? क्योंकि उन्होंने देखा था कि पहले के जो लोकल स्कूल्स हैं वहाँ पर ना ढंग से पढ़ाई हो रही, टीचर का आता पता नहीं है, बेंचेज नहीं है, क्लासेज ही अलग अलग नहीं है, कॉपी पेन नहीं है, बोर्ड नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो स्ट्रिक्ट बना दी चीज़ें कि भाई प्रॉपर अटेंडेंस हो, फीस हो। लेकिन बच्चे क्या कर सकते हैं इतने रेस्ट्रिक्टेड माहौल में एकदम से खुद का क्या कर सकते, खुद का मतलब अपनी क्रिएटिविटी नहीं दिखा सकते, जो कि टैगोर चाह रहे थे कि इतनी स्ट्रिक्टनेस नहीं होनी चाहिए। He believed that creative learning could be encouraged only within a natural environment. उनका ये कहना था कि क्रिएटिव लर्निंग कैसे पॉसिबल है, नेचुरल एनवायरनमेंट के अंदर ही पॉसिबल है। जब भी प्राकृतिक ऐसा एनवायरनमेंट आपको मिलेगा, नेचर के बीच में आप होंगे, ठीक है, तो क्या होना चाहिए, इसी टाइप की लर्निंग क्या है, यही क्या कर सकती, क्रिएटिव बना सकती, क्रिएटिव हो सकती है। क्लियर? इसी के थ्रू मतलब हम क्रिएटिव हो सकते हैं। आया समझ में? तो बेसिकली क्या चाह रहे थे, हैप्पी फ्री इन्वायरमेंट, ताकि बच्चे अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकें, किसी बात के प्रेशर या डर में ना हो। अब टीचर अगर बोले कि जो मैंने पूछा है वही बताना, जो कल मैंने बताया बिल्कुल वही लाइन जिसने नहीं बोली ना, सोचना मैं मारूंगी, पनिश करूंगी, प्रिंसिपल के पास ले जाऊंगी, तो अब वो अपनी तरफ से क्या बताएगा, वो ये रटेगा ना, वो रटेगा रटेगा रटता रहेगा, और रटा हुआ तो भूल ही जाते हैं। कम से कम अपने अकॉर्डिंग वो डेफिनेशन बनाएगा, अपने अकॉर्डिंग समझाएगा, तो टेंशन फ्री रहेगा ना, उसको भी अच्छा लगेगा कि देखो टीचर ने अप्रिशिएट करा अगर मैंने इस तरीके से बताया। क्लियर? तो मौका देना चाहिए, टेंशन में से प्रेशराइज करके नहीं रखना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। What did William Jones discover in Calcutta? What did he set up? William Jones ने क्या डिस्कवर करा कैलकाटा में और उन्होंने क्या सेटअप करा? विलियम जोन्स की बात हो रही है, विलियम जोन्स की बात हो रही है, जो स्टार्टिंग में जिनके बारे में पढ़ रहे थे, जो लिंग्विस्ट थे। देखते हैं। William Jones was studying ancient Indian texts on law, philosophy, religion, politics, morality, arithmetic, medicine and sciences. बहुत सी चीजें, बहुत सी चीजें जानने का इनको बहुत ज्यादा शौक रहता था, ठीक है। तो क्या पढ़ रहे थे वो, एंशिएंट इंडियन टेक्स्ट पढ़ा उन्होंने, लॉ पर, फिलोसफी पे, रिलीजन से रिलेटेड, पॉलिटिक्स से रिलेटेड, मोरालिटी, अर्थमेटिक, मेडिसिन, साइंस, इन सबसे रिलेटेड, ठीक है। Soon he discovered that the interests were shared by many British, British officials living in the Calcutta at the time. उन्होंने उन्हें धीरे धीरे चीज़ लगी कि जो चीज़ मैं करना चाह रहा हूँ इंडियन टैक्स के बारे में, इंडिया के लॉ के बारे में, इनके पास्ट के बारे में, जो भी मैं जानना चाह रहा हूँ, मेडिसिन, हर चीज़, फिलोसफी, कल्चर, कस्टम, हर चीज़ जो मैं जानना चाह रहा हूँ, तो बाकी जो ऑफिशियल्स हैं ब्रिटिशर्स, वो भी उनका भी सेम इंटरेस्ट है, ये उन्हें पता चला। Englishmen like Henry Thomas Colebrooke and Nathaniel Halhed were also busy discovering the ancient Indian heritage, mastering Indian languages and translating Sanskrit and Persian works into English. क्या बोल रहे हैं, जो इंग्लिश मैन थे, हेनरी थॉमस हो गए, कोलब्रुक हो गए, नथानियल हैलहेड हो गए, ये किस चीज़ में बिजी थे? ये भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे इंडिया के बारे में और ज़्यादा से ज़्यादा जानने को। तो एंशिएंट इंडिया हेरिटेज, भाई हमारा हेरिटेज, हमारा कल्चर है ना, मास्टरिंग इंडियन लैंग्वेजेस, जो भी हमारे भारतीय जो लैंग्वेजेस हैं उसके बारे में जानना, उनको ट्रांसलेट करना, संस्कृत और पर्शियन वर्क जो था, संस्कृत और पर्शियन वर्क था, उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करने को कर रहे थे। क्यों? क्योंकि इंडिया के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा हर चीज़ के बारे में जानने को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे और जान भी रहे थे। और क्या चाह रहे थे कि जो जो हमें पता चला है उसको हम क्या करें, इंग्लिश में ट्रांसलेट करें। Together with them, John set up the Asiatic Society of Bengal and started a journal called Asiatic Researches. इन्होंने क्या करा, इनके साथ मिलके एशियाटिक सोसाइटी क्रिएट करी बंगाल में और स्टार्ट करा जर्नल कॉल्ड एशियाटिक रिसर्चेस। ठीक है, क्या समझ में आया विलियम जॉन्स को? उन्हें इंडिया की चीज़ों को लेके जानकारी लेने का बहुत ज़्यादा जो है इंटरेस्ट था, उन्होंने लिया भी। धीरे धीरे उन्हें समझ में आया कि बाकी लोग भी इसी चीज़ को लेके इंटरेस्टेड हैं। तो बाकी लोग में जैसे हम हेनरी थॉमस की बात करें, नथानियल हालर्ट की बात करें, तो ये भी सेम इंडिया के बारे में और ज़्यादा डिस्कवर कर रहे थे और उनको ट्रांसलेट कर रहे थे अपनी लैंग्वेज यानी इंग्लिश में। इन्होंने एक सोसाइटी जो है, जो इंस्टीट्यूशन सेटअप करा, क्या नाम था उसका, एशियाटिक सोसाइटी। कहाँ पे? बंगाल में। क्लियर? चलो, What were the difference between the Orientalist and the Anglicist? अब क्या डिफरेंस है ओरिएंटलिस्ट के बीच में और एंग्लिसिस्ट के बीच में, क्या लगता है आपको? देखते हैं। These points show the difference between the Orientalist and Anglicist. The Orientalist had a deep knowledge about the language and culture of Asia. सबसे पहले तो ओरिएंटलिस्ट का मीनिंग क्या है? ऐसा इंसान जो क्या रखता है, जो नॉलेज रखता है, जिसको इंटरेस्ट हो किस बारे में जानने के, एशिया के कल्चर और लैंग्वेज के बारे में। क्लियर? एशिया के कल्चर और लैंग्वेज के बारे में जिसको नॉलेज हो उसको हम बोलते हैं orientalist. They favoured the development of Sanskrit and Persian languages in India. इन्होंने किस किस को फेवर करा? इंडिया, अगर हम बात करें हिंदूज की तो संस्कृत लैंग्वेज, अगर हम बात करें मुस्लिम्स की तो उन्होंने पर्शियन लैंग्वेज को काफी ज्यादा पसंद करा, उनको उनका फेवर करा basically. But their critics with Anglicist preferred English language and urged that English should be the medium of instruction in the educational institution. लेकिन उसके ऑपोजिट कॉन्ट्रास्ट में बात करें, ओरिएंटलिस्ट कौन जो इंडियन लैंग्वेजेस को प्रमोट कर रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, बढ़ावा दे रहे हैं, जानना चाह रहे हैं, बताना चाह रहे हैं। एंग्लिसिस्ट ऑब्वियसली ऑपोजिट, यानी जो इंग्लिश में, वही एंग्लिसिस्ट है, आप ऐसे अंग्रेज ऐसे याद कर सकते हैं, जो किसमें इंटरेस्ट चाह रहे हैं, जिसका, जिनका मेन मोटिव क्या है, इंग्लिश क्या बने, मीडियम बने। स्कूल्स में इंग्लिश क्या है, एजुकेशनल का, शिक्षा का माध्यम बने। किस बेसिस पे इंग्लिश सिखाई जाए, इंग्लिश पढ़ाई जाए। क्लियर? पढ़ाई लिखाई जो भी हो रही है इंग्लिश में होनी चाहिए। आया समझ में? पहला डिफरेंस। चलो, The Orientalists tried to set up such institutions that encouraged the study of ancient Indian texts. Orientalist ने क्या करा था, पूरी पूरी कोशिश करी और उन्होंने सेटअप भी करा था इंस्टीट्यूशन जो क्या प्रमोट करें, जिसमें क्या स्टडी हो इंडियन एंशिएंट टेक्स्ट की। ठीक है, इंडियन एंशिएंट में हम हिंदू मुस्लिम दोनों का लेके चल रहे हैं। हिंदूज का हम बात करें संस्कृत के लिए, अगर मुस्लिम्स की बात करें तो इस्लामिक लॉ, पर्शियन, इन सब के लिए। But Anglicist like T B Macaulay urged that the British government in India stop promoting oriental institution. Like जैसे हम बात करें टीबी मैक्यूले, थॉमस बेबिंगटन मैक्यूले, इसलिए इनको टीबी मैक्यूले बोल रहे हैं। थॉमस बेबिंगटन का नाम है मैक्यूले। इनका क्या सपना था, ये क्या चाह रहे थे कि ये ओरिएंटल लैंग्वेज में बर्बादी ना करके क्या करें, ब्रिटिश लैंग्वेज यानी इंग्लिश लैंग्वेज यानी ब्रिटिश लर्निंग को बढ़ावा दिया जाए। तो ऐसे इंस्टीट्यूट हो जो ब्रिटिशर्स के हो, मतलब इंग्लिश लैंग्वेज जिसमें प्रमोट की जाए, ये वाले जो इंस्टीट्यूट है कौन से ओरिएंटल, इनका प्रमोशन रोक दिया जाए, इनको प्रमोट ना किया जाए। The Orientalists translated many Sanskrit and Persian texts into English, set up the Asiatic Society and started a journal called Asiatic Researches. But Macaulay emphasized that teaching of English could be a way of civilizing people, changing their taste, values and culture. हमने देखा था ना कि जो ओरिएंटलिस्ट थे ये लोग ने मिलके, जैसे कौन कौन कोलब्रुक हो गए, नथैनियल हैलहेड हो गए, विलियम जॉन्स हो गए, इन्होंने क्या करा था, एशियाटिक सोसाइटी क्रिएट करी थी। ठीक है, क्या करा था इन्होंने मिलके, इन्होंने जो है ओरिएंटलिस्ट ने ट्रांसलेट किए थे संस्कृत और पर्शियन टेक्स्ट को इंग्लिश में, और एशियाटिक सोसाइटी सेटअप की थी, जर्नल स्टार्ट करा था जिसको एशियाटिक रिसर्चेस बोलते हैं। But Macaulay emphasized that teaching of English could be a way of civilizing people, changing their taste, values and cultures. अगर हम बात करें मैक्यूले की, तो उन्होंने वो क्या चाह रहे थे कि इन सब चीज़ों में पढ़ाना लिखाना ये सब चीज़ों में करना वेस्ट है, जो गवर्नमेंट इस पे खर्चा कर रही है, जो ओरिएंटल जो इंस्टीट्यूट है ये सब बेकार है, कोई मतलब नहीं है, वेस्ट है। ये क्या चाह रहे थे, इंडिया क्या है, इंडियंस जो है सिविलाइज नहीं है, तो इनको सिविलाइज करने की जरूरत है, इनके टेस्ट, इनके वैल्यूज, इनके कल्चर को चेंज करने की जरूरत है, जो कि कैसे पॉसिबल होगा, ब्रिटिश लर्निंग से, इंग्लिश लैंग्वेज से। क्लियर आया समझ में? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? चल ओके, ये मैंने मछली जल की रानी वाला ऐसे बना दिया, कोई बात नहीं, हो जाता है ऐसे, कोई कंफ्यूजन तो नहीं, मैं ऐसे करने वाली थी ऐसा हो गया। Okay, What measures were undertaken by the company to improve the system of vernacular education? क्या measures जो है लिए गए, किसने लिए, कंपनी ने लिए, to improve the system of vernacular education. जो वर्नाकुलर एजुकेशन को इम्प्रूव करने के लिए इसके सिस्टम को, वर्नाकुलर एजुकेशन मतलब लोकल लैंग्वेजेस, लोकल डायलेक्ट जिसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। चल देखते हैं।
After 1544, the East India Company decided to improve the system of vernacular education. The measures taken by company were, क्या-क्या चीजें ली गई? It appointed a number of government pandits, each in charge of looking after 4 to 5 schools. The task of the pandit was to visit the pathshalas and try to improve the standard of teaching. अब ये लोग ने क्या सोचा कि जो लोकल स्कूल्स हैं, जो स्कूल्स हैं, उनमें क्या है, पढ़ाई कैसी चल रही है, प्रोग्रेस कैसी है, क्योंकि हमने देखा था कि विलियम जो एडम है उन्होंने क्या देखा कि कुछ भी ढंग से नहीं है, कुछ भी सिस्टमैटिक नहीं है, है ना, क्लासेस कुछ नहीं, बोर्ड नहीं, चौक नहीं, बुक्स नहीं, कुछ भी नहीं है। तो उन्होंने किनको अपॉइंट करा, पंडित्स को अपॉइंट करा, और एक एक पंडित को क्या करा, चार से पांच, चार से पांच जो स्कूल्स उन्हें अपॉइंट करे कि आप जाइए, इनमें क्या करिए, इनको सुपरवाइज करिए, इंस्पेक्ट कीजिए कि चीजें ढंग से हो रही है या नहीं हो रही। अगर इनमें कुछ भी अपग्रेड करने की चीज है, सुधारने की चीज है, तो वो भी कर सकते हैं। The task of the Pandit was to visit the Pathshalas and try to improve the standard of teaching. जो पंडित का टास्क था वो क्या था कि पाठशाला में जाएं और जो स्टैंडर्ड ऑफ टीचिंग है उसको इंप्रूव करें, इंक्रीज करें। Each Pandit or teacher was asked to submit periodic reports and take classes according to a regular timetable. अब पहले कैसा था, मजे में चल रहा है, कोई टेंशन नहीं, जैसा चल रहा है चलने दो, बच्चे आ रहे ठीक, नहीं आ रहे कोई बात नहीं। अब चीजें स्ट्रिक्ट हो गई थी। स्ट्रिक्ट कैसे, इन लोगों से कहा गया कि आप क्या करें, पंडित हो गए जो टीचर हो गए, सबमिट पीरियोडिक रिपोर्ट जो है प्रॉपर सबमिट करें, ठीक है, क्लासेस प्रॉपरली हो और रेगुलर टाइम टेबल को फॉलो करते हुए हो। जैसे आज के टाइम पे स्कूल में टाइम टेबल फॉलो होता है, टीचर टाइम टेबल को फॉलो करती है, तो ऐसे ही प्रॉपर टाइम टेबल को फॉलो करके चीजें हो, तभी पढ़ाई अच्छे से हो पाएगी ना, क्योंकि लोकल स्कूल्स के हाल कैसे थे ये हमें बहुत अच्छे से पता है। क्लियर? चलो। Teachings was based on textbook and learning was to be tested through a system of annual examination. पहले क्या था, कोई एग्जाम तो हो नहीं रहा है, बस बच्चे आ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं पेड़ों के नीचे, घर के साइड में, गुरु के घर में, दुकान के साइड में, यही चल रहा था। अब चीजें प्रॉपर हुई, ठीक है, तो प्रॉपर जब चीजें हुई तो बुक्स भी आई, बुक्स भी आई तो एग्जाम्स भी आए, तो एनुअल एग्जामिनेशंस भी होने लग गए। Students were asked to pay a regular fee, attend regular classes, sit on fixed seats and obey the new rules of discipline. पहले क्या था, आ रहे हैं ठीक, नहीं आ रहे ठीक, जो अमीर हैं वो ज़्यादा फीस देते थे, जो बेचारे पुअर हैं वो कम फीस देते थे। लेकिन अब फिक्स्ड फी कर दी, प्रॉपर एक फिक्स्ड अटेंडेंस कर दी कि अटेंडेंस भी प्रॉपर होनी चाहिए, डिसिप्लिन में होनी चाहिए चीज़ें, क्लासेस रेगुलर होगी, प्रॉपर सीट्स आपको मिलेगी, फिक्स सीट्स मिलेगी, उस पर बैठिए, और जो भी नए कायदे कानून हैं, रूल्स हैं, उसको प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ ओबे किया जाए। दैट मीन्स जैसा आज के टाइम पे स्कूल्स में होता है प्रॉपर वही चीज। क्लियर आया समझ में? पहले फ्लेक्सिबिलिटी थी, कर रहे हैं काम, नहीं कर रहे हैं, आ रहे हैं, नहीं आ रहे, पर अब चीजें स्ट्रिक्ट हो गई थी। तो ये सब काम किया था किसके लिए, वर्नाक्युलर स्कूल्स के डेवलपमेंट के लिए। आया समझ में कि नहीं आया? हो, अच्छे से समझाने की पूरी कोशिश की। आगे बढ़े <laughs> चलो ओके।
Question number 19, Why did many company officials in India want to promote India, Indian rather than Western learning? क्यों जो कंपनी ऑफिशियल्स थे वो क्या कर रहे थे इंडिया में, वो प्रमोट कर रहे थे इंडियन लर्निंग को और वेस्टर्न लर्निंग को नहीं प्रमोट कर रहे थे। क्या रीजन था, क्या रीजन था जो वेस्टर्न लर्निंग को, जबकि खुद वो कंपनी ऑफिशियल्स थे, यानी खुद वो वेस्ट के थे, बट क्यों वो वेस्टर्न लर्निंग को प्रमोट नहीं कर रहे थे? चलो देखते हैं। Many company officials in India argued that the British ought to promote Indian rather than Western learning because they felt that institutions should be set up to encourage the study of Indian texts and teach Sanskrit and Persian literature and poetry. उन्हें लगा कि जो है इंस्टीट्यूशन प्रॉपरली सेटअप होने चाहिए, इनकरेज करनी चाहिए स्टडी किसकी, इंडियन एंशिएंट टेक्स्ट की, ठीक है, और टीच करें, उन्हें पढ़ाएं क्या, संस्कृत और पर्शियन लिटरेचर और पोएट्री, है ना, चीज़ें मतलब प्रॉपर चलें, पर्शियन लैंग्वेज हो, संस्कृत लिटरेचर हो, पोएट्री हो, ये सब सिखाया जाए। The officials thought that Hindus and Muslims ought to be bought that they were already familiar with and what they valued, not subjects that were alien to them. अब ऑफिशियल्स क्या सोच रहे थे, उनको लग रहा था जो हिंदूज मुस्लिम हैं उनको वही चीज पढ़ाई जाए जिससे वो ऑलरेडी फैमिलियर हो, जिस चीज के बारे में उन्हें नॉलेज हो, उससे फैमिलियर हो, तो उस चीज को ज्यादा अच्छे से सीखेंगे, इंटरेस्ट लेके सीखेंगे। अब उन्हें वो चीजें सिखाएंगे जो उनके लिए नई है, एलियन मतलब जो बाहर की है, नई है, तो वो उसमें वो इंटरेस्ट ही नहीं दिखाएंगे। तो जिस चीज से वो फैमिलियर हो वो हम उन्हें सिखाएं और ज्यादा उसमें आगे बढ़ाएं तो बेटर है, उसकी वो वैल्यू भी करेंगे। नई चीजें सिखा के कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए क्या कर रहे थे, इंडियन लैंग्वेज को, इंडियन सॉरी इंडियन लर्निंग को प्रमोट कर रहे थे। क्लियर? चलो। The officials believed that by introducing these measures, the British could hope to win a place in the hearts of the natives and only then they could expect to be respected by their subjects. अब जो ऑफिशियल्स हैं वो ये भरोसा पूरा था उन्हें कि जो ब्रिटिशर्स हैं अगर ऐसा करेंगे तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं, जो लोग हैं, जो जनता है यहाँ की, जो आ, लोग हैं, Native लोग हैं, स्थायी जो पीपल हैं यहाँ के, वो हमारी क्या करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे, हमारे सब्जेक्ट्स, हमारे विषयों की इज्जत करेंगे, है ना, उनके दिलों में हमारे लिए जगह होगी, बेसिकली हमें अच्छा समझेंगे, ठीक है। इसीलिए क्या कर रहे थे वो इंडियन लर्निंग को प्रमोट कर रहे थे रादर देन वेस्टर्न लर्निंग। वो चाह रहे थे कि इन्हीं की चीज़ इन्हीं को सिखाएंगे तो इसकी वैल्यू भी करेंगे, ठीक है। नई चीज़ सिखा के क्या फायदा, जिस चीज़ को समझना नहीं चाहेंगे, समझेंगे भूल जाएंगे, चिढ़ने ना लग जाए कहीं। क्लियर? चलो। Imagine you were born in poor family in the 1850s. How would you have responded to the coming of the new system of government regulated pathshalas? आप इमेजिन करो, क्या करो, इमेजिन करो, जरा इमेजिन तो करो कि आप 1850s में चले गए, है ना, How would you have responded to the coming of the new system of government regulated pathshalas? आप कैसे क्या करोगे, कैसे रिस्पॉन्ड करोगे जो नया सिस्टम है जो गवर्नमेंट रेगुलेट करेगी पाठशालाज में, उस चीज़ को लेके आपका क्या रिस्पॉन्स रहेगा? क्योंकि पहले कैसा था, बाद में अलग हुई चीज़ें, तो अब जो चेंजेस हुए उस पर आपका क्या रिस्पॉन्स रहेगा, ठीक है, वो पूछा गया है। देखते हैं। After fifteen forty, 1854, the East India Company has decided to improve the flexible system of vernacular education. 1554 से, सॉरी, 1854 है, वो एक्साइटमेंट और फ्लो में थोड़ा सा फंबल हो जाता है, I am so sorry for that. After 1854, the East India Company has decided to improve the flexible system of vernacular education. East India Company ने क्या करा, उन्होंने डिसाइड करा कि हम एक प्रॉपर लचीला सिस्टम जो है वर्नाकुलर एजुकेशन का इम्प्रूव करेंगे। क्यों? क्योंकि कुछ ज़्यादा ही लचीलापन हो रहा है, लोग कुछ ज़्यादा ही नॉन सीरियस है, लोग कुछ ज़्यादा ही हल्के में ले रहे हैं एजुकेशन को, तो थोड़ा सा स्ट्रिक्ट करने की इसको ज़रूरत है, इसमें इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, नहीं तो हो गया, फिर हो गए लोग educate. Now students are asked to pay a regular fee, attend regular classes, sit on fixed seats and obey the new rules of discipline. अब क्या चीज़ होगी, जो स्टूडेंट्स हैं उनसे क्या करने लग गए, उनको प्रॉपर कि रेगुलर फी आप पे कीजिए, रेगुलर क्लासेस को आप अटेंड करिए, ठीक है, फिक्स सीट्स जो है उसमें बैठिए, and obey the new rules of discipline, जो भी डिसिप्लिन के न्यू रूल्स हैं, नए नियम हैं, उसको प्रॉपरली आप फॉलो कीजिए। Being a child of a poor family, it is not possible for me to give fees. अब ये हमसे पूछा है क्योंकि हमने देखा ना चीज़ें डिसिप्लिन में आ गई थी कि प्रॉपर अटेंडेंस हो, प्रॉपर फीस हो, हर चीज़ प्रॉपरली पे करी जाएगी। तो अब हमसे पूछा, हम क्या जवाब देंगे? तो ये कह रहे हैं या हम कह रहे हैं कि अगर हम पुअर है उस टाइम पे तो हमारे लिए रेगुलर फी, प्रॉपर फी देना पॉसिबल नहीं है। पहले से ही था, फ्लेक्सिबिलिटी थी, कभी फीस दे रहे हैं कभी नहीं दे रहे हैं, अगर हम गरीब है तो हम अपने जो है जो हमारा स्टैंडर्ड है उसके अकॉर्डिंग हम फी दे रहे हैं, लेकिन अब तो क्या देनी पड़ेगी फी, जितनी जो है सब बराबर देंगे, चाहे वो रिच हो चाहे पुअर हो। Not only that, regular attendance is also impossible for me as I have to go to the fields with my parents during harvest time. Obviously, मेरे लिए पॉसिबल ही नहीं हो पाएगा रेगुलर स्कूल अटेंड करना, अटेंडेंस रेगुलर रखना। क्यों? क्योंकि भाई जब हार्वेस्ट का टाइम आएगा, जब खेतों में फसलों की कटाई का टाइम आएगा, तो मुझे तो भाई खेतों में जाना पड़ेगा अपने पेरेंट्स के साथ काम कराने, तो रेगुलर अटेंडेंस तो पॉसिबल ही नहीं है। Flexible timing of our pathshala is suitable for us. जो फ्लेक्सिबल टाइम था कि जब फसलों की कटाई होती है तब हमें छुट्टी मिल जाती है, पाठशाला यानी स्कूल बंद रहते हैं, जैसे ही फसलों की कटाई हो जाती है उनको स्टोर कर दिया जाता है, तब दोबारा से स्कूल शुरू हो जाते हैं। तो ये बहुत बढ़िया, ये फ्लेक्सिबिलिटी बहुत सही है, सूट, सूट हो रही थी हमें। New rules or policies of government are not beneficial for us. They only hampers our right to education. जो नए रूल्स, ये जो नए नीति नियम पॉलिसीज बनी है, इस ये क्या है, ये हमारे लिए फ़ायदेमंद नहीं है, कोई भी बेनिफिशियल नहीं है हमारे लिए, कुछ काम के नहीं आ पा रहे। ऐसा लग रहा है कि ये जो चीज़ है हमारी एजुकेशन में क्या कर रहे हैं, अफेक्ट कर रहे हैं। क्लियर आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? तो ये हमारे अकॉर्डिंग आंसर करने वाले हैं कि उस टाइम पे अगर जो पहले फ्लेक्सिबिलिटी थी कि जब चाहे आप अपने अकॉर्डिंग फीस दे रहे हो दे दीजिए, रेगुलर क्लासेस नहीं है बट ठीक है आप पढ़ लिख रहे हो थोड़ा बहुत। अब हमें तो ऐसा लग रहा है कि नहीं है वो ठीक नहीं है, आज का टाइम ठीक है, लेकिन उस ज़माने के हिसाब से जो बेचारे अपने माँ बाप के साथ काम कर रहे हैं, जो बहुत गरीब हैं, तो उनके लिए फ्लेक्सिबिलिटी बहुत अच्छी थी। लेकिन ब्रिटिशर्स ने स्कूल सेटअप करे, जब स्ट्रिक्ट करी चीज़ों को, तो हर चीज़ स्ट्रिक्ट कर दी ना कि अटेंडेंस भी रेगुलर, फीस भी प्रॉपर फिक्स्ड। तो ये अपने अकॉर्डिंग आंसर करने का था। क्लियर हुआ? आया समझ में? कोई कंफ्यूजन दिक्कत तो नहीं? तो भाई इसी के साथ हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड होते हैं। 20 क्वेश्चंस हमने किए। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, अच्छे से समझ में आया होगा। तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताना, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ, और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, और शेयर करने में कोई कंजूसी मत करना। यहाँ टीचर इतने अच्छे से आपको समझाती कि वो खुद ही खो जाती, कभी मछली बना देती, कभी हाथ जोड़ लेती। <laughs> कोई बात नहीं, होता है, मज़ा भी आता है। क्यों? क्योंकि हर चीज़ स्ट्रिक्ट नहीं हो सकती ना, थोड़ा बहुत हंसी मजाक तो होना चाहिए। सो, इसी के साथ ही वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट पे देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं, जैसे कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths, crash course, spoken English courses आपको अच्छी क्वालिटी में और 100% फ्री अवेलेबल है। आप हमें अदर प्लेटफॉर्म पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपना ख्याल रखें। Thank you so much for watching.